हाँ तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel Phle Dekho Phle Sikho में। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा है, मैं बात करने वाला हूँ इस वीडियो में PTET 2018 की जो 3rd Counseling List है उसके बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज 10 तारीख 10 अगस्त को बीएड वालों की जो पीटेट की जो 3rd Counseling List है वो जारी कर दी गई है। तो आप अपने मोबाइल में किस तरीके से बहुत ही आसान तरीके से अपना जो कॉलेज है वो किस प्रकार से देख सकते हैं कि आपको 3rd counselling में महाविद्यालय कौन सा मिला है या महाविद्यालय कहाँ पे मिला है, मिला है या नहीं मिला, ये सारी जानकारी मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो इसके लिए आप हमारे साथ इस वीडियो में शुरू से लेके आखिर तक बने रहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Phle Dekho Phle Sikho YouTube channel में स्वागत है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज रेड सब्सक्राइब बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ ही जो घंटे का आइकन है इसको भी दबा के ऑन कर ले लेटेस्ट वीडियो अपडेट।
तो इसके लिए सिंपली आपको अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र में गूगल का न्यू पेज ओपन करना है और सर्च बार में आपको टाइप करना है W W dot P TET M D S U दो हज़ार अट्ठारह डॉट कॉम। यहाँ दोस्तों आपको ये टाइप करना है, देख सकते हैं आप यहाँ पे। ये टाइप करने के बाद आपको सिंपली इसे सर्च करना है। जो ही आप इसे सर्च करेंगे तो सर्च करने के बाद आपके सामने इस तरीके का महर्षि दयानंद सरस्वती यूनिवर्सिटी अजमेर की मेन साइट खुल जाएगी। इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं तृतीय काउंसलिंग की प्रवेश सूची जारी कर दी गई है, आप ऊपर भी देख सकते हैं। और यहाँ पे इस साइड में आपको दिखाई दे रहा होगा फॉर पीटेट स्टूडेंट। मैं थोड़ा सा जूम करके आपको दिखा देता हूँ। तो देख पा रहे होंगे आप यहाँ पे सेकंड नंबर पे आ रहा है print allotment letter 3rd round of counselling. तो जो ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद इस तरीके से एक पेज ओपन होगा और इसमें आपको क्या-क्या टाइप करना है। सबसे पहले तो आपको अपने रोल नंबर टाइप करना है जो आपके रिजल्ट में मिल जाएगा। उसके बाद नीचे काउंसलिंग आईडी टाइप करनी है जब आपने जो आपके रिजल्ट के नीचे मिल जाएगी। उसके बाद तीसरे नंबर पे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ लगानी है और फोर्थ नंबर पे आपको पेमेंट ऑप्शन में सेलेक्ट करना है कि आप जो बाईस हज़ार रुपये का जो शुल्क है वो ऑनलाइन जमा करवाना चाहते हैं। जो यहाँ आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे इस तरीके से आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे। अगर आप ऑनलाइन पेमेंट करवा, करना चाहते हैं तो ऑनलाइन के ऊपर चेक मार्क कीजिए। अगर आप आईसीआईसीआई बैंक से चालान कटवाना चाहते हैं तो आप आईसीआईसीआई बैंक पे क्लिक करके क्लिक करने के बाद जो ही आप लॉगिन के ऊपर क्लिक करोगे तो लॉगिन के ऊपर क्लिक करते ही आपके सामने आपका महाविद्यालय जो आपको मिला है वो दिखाएगा कि आपको ये महाविद्यालय मिला है, उसका पूरा एड्रेस दिखाएगा, इसका संस्थापक कौन है, कहाँ पे है, ये सारी डिटेल आपको उसमें दिखाएगा। अगर दोस्तों आपको महाविद्यालय नहीं मिला होगा तो दिखाएगा कि आपको 3rd counselling में भी महाविद्यालय आवंटन नहीं हुआ है। तो इस तरीके से आप अपने मोबाइल में बहुत ही आसान तरीके से अपनी 3rd counselling में महाविद्यालय देख सकते हैं।
तो दोस्तों मैं आपको एक जानकारी और दे दूं, जिन अभ्यर्थियों का इस लिस्ट में भी महाविद्यालय नहीं मिला है जिन अभ्यर्थियों को, तो वो अभ्यर्थी अब इंतज़ार न करें, क्योंकि अब बीएड की कोई भी लिस्ट नहीं आएगी। जी हाँ दोस्तों, ये फाइनल और लास्ट लिस्ट है। अभी तक जितनी भी बीएड की जितनी भी ईयर हुई हैं, जितनी भी साल हैं, उनमें तीन ही लिस्ट आई हैं और इस बार भी तीन लिस्ट आ चुकी है, अब कोई लिस्ट नहीं आएगी। तो जो अभ्यर्थी का अभी तक नंबर नहीं आया है वो अभ्यर्थी किसी दूसरे कार्य में या अपने समय बर्बाद नहीं करे, इसके लिए किसी भी प्रकार का कोई एक साल या दो साल का कोर्स कर सकता है या अपने कंपटीशन की तैयारी कर सकता है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और दोस्तों आप अगर हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो आपके वीडियो के नीचे जो रेड सब्सक्राइब का बटन दिखाई दे रहा है उसको दबा के चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके साथ ही जो उसके आगे घंटे का आइकन है उसको भी प्रेस करके ऑन कर ले, मैं जो ताकि मैं जो भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके और आप हमारी वो वीडियो सबसे पहले देख सकें। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा जो यूट्यूब परिवार है वो आप लोगों का स्नेह और प्यार की बदौलत लगभग सैंतालीस हज़ार लोगों का हो चुका है। तो इसके लिए मैं आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं और आशा करता हूं कि आगे भी आप इसी तरीके से अपना प्यार दिखाएंगे। तो मिलते हैं ऐसे ही नए लेटेस्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय राम जी की।